शिवराज सिंग चोहार ने नर्मदापुरा में बीजेपे प्रतेशी के पक्षे प्रचार किया, शिवराज सिंग ने सोहाग पूर विधान सभा में चुनावी सभा की आज प्रचार का आखरी दिन है, पाच बजे, प्रचार का जो शोर है वो थम जाएगा और इसी के साथ लगातार कई दिगज प्रचार पिसार करते हुए नजर आ रहे हैं, आखरी दोर में, शिवराज सिंग चोहान ने भी प्रचार किया प्रवांगा आप पर अधिक्तम सो रुप्या ही विजली का बिल आएगा हर दो सारी सुविधाएं देने का हम काम करेंगे क्योंकि आप ही मेरे लिए भगवान है जो बुजुर्ग हमारे हैं, उनकी पैंसन बढ़ाके पंद्रा सो रुप्या की जाएगी बुजुर्गों को तीरती आतरा भी और अब बेटियों की साधी होगी तो साधी में कन्यादाने हो जामें, एक लाख रुप्या सीधे बेटिकों दिये जाएगे एक लाख रुप्य से बिदाई की जाएगी ताकि उनकी घर गरस्ती बस सके मेरे और रुप्ता में, मेरे दिक्षादी की हैं, अपन थोड़ी दिर बैटते, नाचते, गाते, रोटी खाते लेकिन आज चुनाओ प्रचार का हम्तिम दिन है, कई जगे मुझे जाना है, पांच बज़े प्रचार खतम हो जाएगा मैं भावुक अपील करने आया हूँ, मैं कहां कहां से कैसे आया आपको कल प्रणी है, रात को तीन-तीन बज़े सोता हूँ, सुब्या पांच बज़े से फिर चल देता हूँ, तो मुझे से ये कारिकम मैं बना पाया, मैंने विज़े से का विज़े सबेर ही हो पाएगा नो बज़े, तो विज़े ने का नो बज़े ही आजाओ, अब मैं आपसे अपील कर रहा हूँ, कि विज़े आपका सेवक है, ऐसा विज़ाइक सौभागे से बिलता है, जो अपनी जनता के लिए दिन और रात एक कर दे, तो विज़े भाई को विज़े पाल को भर पूर मेरे जाने के बाद की लोग आते रहेंगे तो आप सब रुके, एक बार फिर से सबसे बात करें, और आप भाई और वेहनों से मेरा निवेदन है, विज़े को भर पूर आसिरवाद दिजिए, और ये च्छेट, एक तरफा भारती जनता पालिटी को वोट दे, सब को देनी बुरा काम किया, तो आच्छा किया तो मेरी सरकार फिर बनना चाहिए की नहीं, और बनेंगी तब विजय पाल विधायक बनेंगे, उसलिए विजय को असिरवाद दिजिए, मेरी बेहनों आज विजय तिलक लगा देना भाई दूज के दिए मध्यप्रदेश में प्रिचार के आखरी दिन विज्यपी के पक्ष में महाल बनाने के लिए सीम योगी आज पन्ना पहुंचे सीम योगी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि मध्यप्रदेश में विकास की बड़ी-बड़ी परियोजनाए गरीव कल्यानकारी योजनाए प्रभावित दिन से बिना भेदभाव के हर तबके तक पहुचाने का काम हो रहा है इस दोरान सीम योगी ने कॉंग्रिस पर भी जम कर निशाना साधा इस दोरान सीम विकास की बड़ी-बड़ी परियोजनाए गरीव कल्यानकारी योजनाए प्रभावी घंसे दिना भेदभाव के हर तबके के पहुचाने का कार्य हो रहा है पलदा बाजार में असम किसीम हिमंत विस्वा सर्मा ने कॉंग्रिस पर तंजुकसा कहा कॉंग्रिस नेताओं की पार्टी है जबकी बीजेपी कार्यकरताओं की पार्टी है यहां कार्यकरता भी सीम बन सकता है कॉंग्रिस नेता का पार्टी है हमारा कार्यकरता का पार्टी है विजेपी करियाकर्टा का पार्टी है ये करियाकर्टा स्वियम बन जाएगा कॉंग्रेस नेटा का पार्टी है तो इवंत बिस्वा सर्मा के मुख्यमंत्री माल भी कमा रही है वाले बयान पर सीम भूपेश ने जमकर निशाना साधा और कहा कि वो विजएक खरीते हैं लेकिन उन्हें यहां पैसे खर्च करने का मौका ही नहीं मिलेगा तो पीम मोदी ने सोचल मीडिया पर अपने चोतीस गड़ में चुनाव प्रचार अभ्यान के अनुभव साज़ा किये पीम मोदी ने ट्वीट में लिखा कि चुतीस गड़ में इस बार चुनाव प्रचार अभ्यान के दौरान मेरे अनुभव बहुती अद्भूत रहे कहा जाता है चुतीस गड़िया सबसे बढ़िया मैंने इसकी प्रती ध्वनी चारों तरफ महसूस की है चुतीस गड़ के परिश्रमी लोग अपने राज़ को और बहतर बनाने के लिए सर्वस्ट्रेश्ठ बनाने के लिए नई उमीदों और नई उज्जा से भरे हुए हैं वो जानते हैं कुशासन और ब्रश्टा चार के शिकंजे से अगर कोई चतीस गड़ को निकाल सकता है तो वो भाज़पा ही है भाजपा ने बनाया है भाजपा ही समारे की ये प्रधान बनाया है भाजपा ही सवारेगी अगले कुछ सालों में चतीस गड़ अपने 25 साल पूरे कर रहा है आज राज्य में जो नौजवान है जो पहली बार वो डालने जा रहे हैं वो एक समरुद चतीस गड़ की सपनों के साथ आगे बढ़ रही हैं अगले 25 वर्षों में विकसि चतीस गड़ का भी संकल के लिया वो अपने जीवन के अगले 25 वर्ष विकसित चतीस गड़ विकसित भारत की संकल को समरुद करने का लक्ष लेकर चल रही है रुदार मंतरी ने चतीस गड़ की मातारी हमारी बहनों बीटियों ने भी राज्य के विकास की ध्वजा पता का खुद उठाली है आज भारत जिस तरह महिला साशक्तिकरण के लिए प्रयास कर रहा है उसका प्रभाव में 36 गर में भी दिखता है इस चुनाव में कॉंग्रेस की करारी हारता है जनता भाजपा के सुश्वासन पर विश्वास कर रही है कॉंग्रेस के खोकले वादों पर नह तो पीम मोदी ने ट्विट किया है और कहा कि आज भारत जिस तरह महिला साशक्तिकरण की बात कर रहा है बहुत उत्साहित करने वाला है 37 गर के युवाओं की ये शक्ति है और इस बार क्योंकि बहुत सारे नए वोटर्स भी है उनके लिए भी पीम मोदी ने अपने ट्वीट में कुछ बाते लिखी है और कहा कि इस बार बहन बेटियों के साथ माताओं के साथ में जिस तरीके से युवाओं वोटर्स भी पाटिसिपेट करेंगे उनको भी बहुत सारी शुब कामना है बड़ी कबार इस बीच आ रही है जम्मू संभाग के जिला डोडा में बड़ा सड़ा खाथ्षा हो गया है जिले के असर में एक बस अनियंत्रे तो होकर करीब तीन सो फिट गहरी खाए में जाकि लिए इस हाथ्षे में 49 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है जब कि कई लोग घायल हुए है बस किष्टवार से जम्मू की ओर जा रही थी हाथ्षे का पता चलते ही आसपास के लोग मौके पर पहुँचे और प्रशासन के साथ बचाओ राहतकारे में जुट गए कई घायलों को इलाज के लिए अस्पिताल में भरती किया गया है दोडा में बड़ा सड़क हाथ्षा और देखे किस तरीके से बस के खाई में गिर जाने की वज़ह से बस पुई तरह चतिगरसते हैं कि इसमें कुछ लोगों की on the spot मौत हो गई है हालाकि बहुत से ऐसे लोग है जो बस के नीचे दबे हुए थे उनको बाहर निकाला गया है 49 लोगों की अभी तक की जानकारी के मताबिक 49 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है क्योंकि काफी जादा गहराई में लगबग 300 फीट गहरी खाई में ये बस जागिरी और यहां पर देखे कैसे आसपास के लोगी खच्चा हुए इसे के साथ rescue operation शुरू किया गया है और जो लोग खाया ने उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया है कैसे ये हादसा हुआ ये सबसे बड़ा सवाल है अन्यंत्रित होकर लेकिन अभी तक की जानकारी में यही पता चल सका है कि बस अन्यंत्रित हो गई थी अन्यंत्रित होकर तीन सौ फीट गहरी खाई में जागिरी है गाया लोगों को जम्मू की और अस्पताल में भर्ती किया गया है जैसे ये लोगों को हादसे का पता चला आसपास के लोगों को वो मौके पर पहुच गए और प्रशास्तन के साथ राहत कारे में जुट गए कई घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भी भर्ती किया गया है मृतकों के परीजनों को प्रधानमंत्री राहत कोश से दो लाख मुआवजे का एलान भी किया गया है बड़ी बात आपको बता रहे हैं प्रधानमंत्री राहत कोश से दो लाख मुआवजे का एलान किया गया है मृतकों के परीजनों के लिए लगभग 49 ऐसे लोग है जिनकी मौत हो गई है अभी तक और जो मृतक हैं उनके परीजनों को दो लाख रुपए मुआवजे के तौट पर दिये जाने की बात की गई है प्रधानमंत्री राहत कोश से बड़ी कबार डोडा से डोडा में बड़ा सड़क हाथसा हो गया और बस के अन्यंत्रित होकर गिर जाने की वज़ह से 49 लोगों की लगभग अभी तक जो जानकारी मिल रही है 49 लोगों की मौत हो गई है हाला कि इस अड़क हाथसा कैसे हुआ और बस कैसे अन्यंत्रित हुई यह बहुत बड़ा सवाल है इसको लेकर अभी भी जाच जारी है क्योंकि मौके पर पुलिस प्रशासन मौजूद है और जाच भी जारी है 300 फीट गहरी खाई में यह बस गिर गई है और 49 लोगों की मौत हो गई है बीस लोग ऐसे लगभग है जो अभी घायल बताये जा रही है जम्मू के डोडा जिले के असार इलाके में यात्रियों से भरी एक बस 300 फीट गहरी खाई में गिर गई इस हाथसे में 49 लोगों की फिलहाल मौत हो गई है जबकि 19 से जादा लोग घायल हुए है और इन्हें अस्पताल में भरती क्या गया है बस किश्तवार से जम्मू जा रही थी इसी दोरान सडक से फिसल कर खाई में गिर गई बस में 55 से जादा बताया जारे कि पैसेंजर सवार थे घटना के बाद रेस्क्यू की टीम मौके पर पहुची है खाई से गिरने के बाद बस पल्टी थी और हादसा इतना भयानक था कि बस को काट कर अंदर फसे लोगों को बाहर निकाला गया है रेस्क्यू टीम ने ये भी बताया कि घायलो को किश्सवार जिला अस्पताल और डोडा के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भरती किया गया है गंभी रुप से घायलोगों को जम्मू एरलिफ किया गया है रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है मृतकों का आकड़ा बढ़ भी स चोक संतफ परिवारों के प्रती मेरी संबेदनाए दुरघटा में घायलोगों के श्रेक्र स्वस्त होने की कामना की जा रही है प्रभावेत लोगों को सभी आवशक सहायता प्रदान करने के लिए अधिकारे को निर्देश्चित कर दिया गया है प्रदान मंत्री कोश इसे आपके अगर अपने इस बस में सवार थे तो फॉरण इसके बारे में आप जानकारी लीजे क्योंकि आप ये बस जो अनियंत्रित होकर 300 फिट गहरी खाय में गिरी इसमें on the spot 49 लोगों की मौत हो गई है इस बस का नंबर JK02CN6555 है और अभी इस पूरे मामले में जाच भी ह हो रही है कि आखिर कहा खामिया थी क्या वज़ा थी जो बस अनियंत्रित हो गई तुकि इसमें बहुत ज्यादा लोग सवार थे जिसमें से 49 लोगों की मौत हो गई है खबरों में आगे बढ़ेंगे और बात भोपाल की करेंगे उत्तर विधान सभा सीट से निर्दले प्रत्याशी का वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है चुनाव प्रचार करते बग प्रत्याशी आमीर अकील का रोते हुए वीडियो आया है दरसल विधायट आरिफ अकील के भाई होकर कॉंग्रिस से बगावत करके चुनाव लड़ रहे हैं आपको बता दे कि कॉंग्रिस ने इस बार चुनाव में उत्तर विधान सभा सीट से आरिफ अकील के स्थान पर उनके बेटे आतिफ अकील को अपना प्रत्याशी बनाया है और राहुल गार्णी ने भी आतिफ के लिए भोपाल में रोड़ शो का जरता से बोट मांगे थे बोपाल से खबर आ रही है जहां कॉंग्रिस को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रिस के पूर्व मंत्री के बेटे बीजेपी में शामिल हो गए है जस्वन सिंग के बेटे योगेंदर रगवनशी ने बीजेपी का दामन थाम लिया है सीम शिवराज के सामने बीजेपी जॉइन किये उन्होंने सीम के कामकाट से प्रभावित हूँ योगेंदर रगवनशी का कहना है और इसलिए उन्होंने बीजेपी जॉइन कर लिता स्वीर आपको दिखा रहे हैं जब उन्होंने बीजेपी का दामन थामा और मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने उन्हें सदसता दिलाई कि शिवराज सिंग चोहान ने सदसता दिलाई है आज एक तरफ जहां चुनावी शोर ठम जाएगा तो दूसरी तरफ आप देखिए कई ऐसे नेता हैं जो पार्टी छोड अन्य पार्टियों में शामिल हो रहे हैं और यह ताजा तस्वीर आपको दिखा रह सारा योगेंद्र रगुवंशी ने रुकेंग एक चोटे से ब्रेक के लिए कबरों का सिलसला लगातार जारी रहेगा